हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के साथ सेहर करने वाली हूँ पनीर 65 की रैस्पी ये रैस्पी खाने में बहुत ही लाजवार लगती है और बनाने में बहुत ही आसान है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पनीर 65 बनाने के लिए मैंने ये दो से पचास ग्रम पनीर लिया है इसे में बड़े-बड़े क्यूब्स में काट लिया है और इसमें हम स्वाथ केंशार नमख डाल देंगी खल्दी पाउडर पस्मीरी लालमर्च पाउडर एक चम्मच बना हुआ जीरा पाउडर एक चूटी चम्मच गरम मसाला पाउडर एक चूटी चम्मच धनिया पाउडर और कटा हुआ रहा धनिया हल्की आतों से इनकों मिक्स कर लेंगे एक चम्मच अध्रख लेशन का पेस्ट डाल देंगे और इसमें हम दो चम्मच कॉर्ण स्टार्च डाल देंगे और कॉर्ण स्टार्च से बाइंडिंग आएगी और क्रंची बनेंगे अब इसमें हम एक चम्मच पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा पानी कर लेंगे और इसको भी हल्के आटों से निक्स कर लेंगे इस तरह से इसा भी चीज़ें पनीर पर कूर हो जाएं इस तरह से होना चाहिए बेटर जैसे हम पकोड़ी का बनाते हैं पनीर अच्छी से कोट हो गया है अब मीने फ्राइब करेंगे पनीर को फ्राइब करने के लिए और कु मैंने गर्म कर लिया है गैस को मैंने मीडियम रखा है अ पनीर को हम क्रंची होने तक प्राइब करेंगे अब मैंने नकाल लेंगे इस तरह से और भी फ्राइब कर लेंगे यह मैंने पनीर को फ्राइब कर लिया है मैंने एक पैन लिया है एक चमच ऑईल डाल देंगे अबसमें थोड़ा सा जीर डाल देंगे सुखी हुई लाल मेच और यह कटा हुआ लैसम थोड़ी से साबद करीब अधा थोड़ा का भून देंगे हल्का सही बूलना है थोड़ा पैन का पच्चा पंदूर हो जाए इस मैंने सभी चीचों को सौटी कर लिया है अब इसमें हम पनीरेट कर देंगे अब थोड़ा से नमक डाल देंगे पटा हुआ अब प्रादनिया और इनको अच्छे से टॉस कर लिया है अब प्लेट कर लेंगे यह देखिए यह एंबी इम्य पनीर 645 तयार है इस रेस्पी गोँ आप किसी भी पार्टी में स्नेक्स के रूप मेशा कर सकते हैं आप लोगों को मेरी पनीर की रेस्पी पसंद आई हो तो मेरी वीडियों को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से वामदार करें को मेरी चैनल को and take care